गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर् साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। जय श्री कृष्णा। मेरे इस चैनल laddugopalkebhakt में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे gurupurnima और उसके महत्व के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि इसी तरह की जानकारियाँ आप तक बिना विलंब पहुँच सकें। आइए शुरू करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ मास में पड़ने वाली पूर्णिमा को ही gurupurnima कहते हैं। gurupurnima का एक दूसरा नाम भी है vyas purnima। कहते हैं इसी दिन भगवान श्री वेद व्यास जी धरती पर अवतरित हुए थे। वेद व्यास जी के कारण ही चारों वेद मनुष्य तक पहुंचे हैं। उन्होंने सारे पुराणों की रचना की है। वेद व्यास जी के बारे में महाभारत में काफ़ी कुछ वर्णन है। वेद व्यास जी के बारे में भगवान श्री कृष्ण अपनी भागवत गीता में कहते हैं कि जिस प्रकार गायों में कामधेनु, नदियों में पवित्र गंगा और मुनियों में मैं ही वेद व्यास हूँ। इसके साथ साथ gurupurnima उन सभी गुरुओं को भी समर्पित है जो आध्यात्मिक जगत में किसी भी मनुष्य को ईश्वर तक पहुंचाने का काम करते हैं। इस साल gurupurnima 24 जुलाई 2021 को पड़ रही है। उम्मीद है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। 24 जुलाई के बाद सावन का महीना लग रहा है। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित है। अगर आप सावन के महीने या भगवान शिव के बारे में किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय श्री कृष्णा।